नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के video में बात करने वाले हैं GTL infra stock के बारे में। सो गाइस, GTL infra में अगर हम चर्चा करें तो दोस्तों GTL infra में फिर से गिरावट आज बड़ी देखने को नजर आ चुकी है। पर दोस्तों कल मार्केट में वापस अपर सर्किट का जो चांसेस है वो यहाँ पे नज़र आ रहा है। अब इस अपर सर्किट के पीछे का रीज़न क्या हो सकता है, कुछ दोस्तों हिंट आप लोग को देने वाला हूँ विद इन प्रूफ के साथ, और साथ ही साथ अभी के टाइम कंपनी के रिजल्ट्स को लेकर क्या अपडेट नज़र आ रही है वो चीज़ भी क्लियर करने वाला हूँ। तो जानकारी एंड तक देखना। बिना किसी देरी के अगर बात की जाए इस स्टॉक की जानकारी के ऊपर तो प्राइस दो रुपये पंद्रह पैसे पर आज के क्लोज हुई है। अब प्राइस काफ़ी शानदार क्लोजिंग रही है, यहाँ पे देखने को ज़्यादा गिरावट मिली नहीं है, सात पैसे की गिरावट आज के सेशन पे रही है। पर क्लोजिंग के वक्त दोस्तों मार्केट ज़्यादा फिसलता हुआ नजर आया है gtl infra का, क्योंकि कंपनी लगातार दोस्तों रिटर्न देने में पहले कामयाब रही थी। लास्ट एक साल का रिटर्न अगर इस कंपनी का अगर देखते हैं तो ऑलमोस्ट एक सौ उनचालीस प्रतिशत का रिटर्न कंपनी अपने निवेशकों को पे आउट कर चुकी है, जो काफ़ी शानदार इस टाइम रिटर्न रहने वाला है। अब पाँच सालों का डेटाबेस अगर देखते हैं तो पिछले पाँच सालों में चार सौ सैंतीस प्रतिशत, छः महीने में अगर हम चर्चा करें तो लगभग पौने तेईस प्रतिशत, पर लास्ट एक महीने में कंपनी ने बड़ा गेम किया है और पाँच सेशन में भी अच्छा खासा गेम इस स्टॉक पे हुआ है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों कंपनी जो इंडिया की चौथी लार्जेस्ट कंपनी होने के बावजूद दोस्तों लगातार कर्ज में डूबती हुई नजर आ रही है और कंपनी के ऊपर कर्ज इतना तेज़ी से बढ़ रहा है जितना दोस्तों एक कंपनी का मार्केट के बढ़ता नहीं है, पर कंपनी में कर्ज बढ़ा है। और साथ ही साथ कंपनी ने पिछले टाइम ही कर्ज को लेकर डिस्क्लोजर भी जारी किया था। कंपनी आरबीआई से गुहार लगा चुकी है कि कंपनी के कर्ज को रिस्ट्रक्चर किया जाए। साथ ही साथ कंपनी के ऊपर अभी के टाइम दो सीबीआई केस रजिस्टर्ड है जो फ्रॉड केस को लेकर अभी रजिस्टर्ड है, जो अलग अलग रहने वाले हैं। एक रहने वाला है दोस्तों पैंतालीस सौ आठ करोड़ के आसपास और दूसरा रहने वाला है चार हज़ार करोड़ के आसपास, यानी कि टोटल कुल मिला के कंपनी के ऊपर साढ़े आठ हज़ार करोड़ रुपए का गूगल के मुताबिक दोस्तों अभी के टाइम कंपनी के ऊपर जो कर्ज का जो कुछ सीबीआई द्वारा केस रजिस्टर्ड है। तो ये चीज़ कहीं ना कहीं अभी कंपनी के फ्यूचर की बेटा डेटाबेस के लिए अभी टाइम काफ़ी वीक जाने वाली है। पर कंपनी में दोस्तों कल तेज़ी के लिए कुछ हिंट मैं आप लोग को अभी दे देता हूँ। तो अभी हिंट यहाँ पे देखने को नजर आएंगे। सबसे पहले अगर हम बात करें वॉल्यूम के ऊपर तो आज के सेशन की वॉल्यूम छः करोड़ अट्ठारह लाख शेयर की निकल के आई है। इसमें से लगभग जो डिलीवरी रहने वाली है पौने अड़तालीस प्रतिशत डिलीवरी निवेशकों ने होल्ड की गई है। अब जो मैं तेज़ी के लिए जो बात कर रहा था हिंट देने की, तो वो प्री ओपन मार्केट का डेटा आप यहाँ पे चेक करें फिलहाल दोस्तों, तो प्री ओपन मार्केट का जो डेटा हिंट के तौर पर पॉजिटिव नजर आएगा, क्योंकि सोलह लाख तीन हज़ार नौ सौ उनसठ शेयर की जो क्वांटिटी है वो सेलिंग रहेगी। तीस लाख दस सौ साठ शेयर की जो क्वांटिटी है वो यहाँ पे बाइंग पे, यानी कि सेलिंग के मुकाबले दुगनी जो क्वांटिटी है वो बाइंग पे लगी हुई है। कल ओपनिंग के वक्त अपर सर्किट के जो चांसेज है वो निकल के आ रहे हैं, ये चीज़ तो क्लियर हो चुकी है। अभी के टाइम कंपनी का जो सेकेंडरी रीजन रहने वाला है।
सेकेंडरी रीजन जानने से पहले बता दूं, चैनल पर नए हो दोस्तों चैनल को फिर सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन नोटिफिकेशन ऑल फिर से सेलेक्ट कर लेना। दोस्तों सबसे बड़ा जो सेकेंडरी रीजन यहाँ पे निकल के आ रहा है वो यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि कंपनी का आरएसआई इंडिकेटर साढ़े पैंतीस अंकों से नीचे कारोबार करता हुआ पहुंच चुका है, यानी कि ओवरसोल्ड जोन के करीब ये स्टॉक का चार्ट पैटर्न पहुंच चुका है। तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं काफ़ी वीक हो चुकी है, कंपनी के डेटाबेस में काफ़ी कमजोरी आ चुकी है। अब दोस्तों वो जो ऑपरेटर्स है उनको ऑलरेडी ये चीज़ क्लियर पता है कि मार्केट में लिमिट से अधिक सेल हो चुकी है और लिमिट से अधिक जो सेल हो चुकी है, जितना हो सके दबा के सेलिंग हो चुकी है, तो उसके बाद दोस्तों लो प्राइस पे फिर से इस स्टॉक पे बाइंग ऑर्डर करने वाले हैं। अब लो प्राइस पे दोस्तों जो बाइंग ऑर्डर लगने वाली है तो उसी के चलते अगर मानकर चलते हैं कि आज इस स्टॉक में अभी कल और गिरावट हो भी जाती है और कंपनी का आरएसआई इंडिकेटर अगर मान के चलते हैं कि ओवरबोट सॉरी ओवरसोल्ड जोन को क्रॉस कर भी देता है और दो रुपये के आसपास इस स्टॉक में मानकर चलते हैं कि गिरावट आ चुकी है। उसके बाद वो लो प्राइस से दोस्तों फिर से बाय करेंगे और उस प्राइस को वापस जो है ऊंचाई की तरफ लेके जाएंगे, यानी कि ऊपर की साइड लेके जाएंगे। उसमें एक तेज़ी का जो जो क्रिएशन है वो तैयार किया जाएगा, तेज़ी का जो रुआब है वो तैयार किया जाएगा और उसके बाद मार्केट में दोस्तों वो उनकी तो क्वांटिटी रहने वाली है करोड़ों के अंदर, तो करोड़ों के अंदर उनकी क्वांटिटी जो बाइंग पर रहने वाली है उस बाइंग ऑर्डर को देखकर, उस तेज़ी को देखकर दोस्तों छोटे निवेशक वापस बाय करेंगे और छोटे निवेशक जब वापस बाय करेंगे इस प्रकार के रिस्क भरे पेनी स्टॉक में तो उनका तो दोस्तों जो है वापस तेज़ी ऑटोमेटिकली हो जाएगी। पर उनके तो दोस्तों करोड़ों शेयर है, तो उनके करोड़ों शेयरों पर अगर लाखों का भी प्रॉफिट अगर बनता है, हज़ारों के अंदर भी अगर प्रॉफिट बनता है तो दोस्तों काफ़ी बड़ा प्रॉफिट वो तो दोस्तों एक ही बार में बना के निकल जाएंगे। पर दोस्तों उस घिसी पिटी जो समस्या में दोस्तों छोटे निवेशक वापस फंस जाएंगे और यही सबसे बड़ा रीज़न है इस स्टॉक में बर्बादी का, क्योंकि अभी ऑलरेडी लोगों को मालूम है कंपनी के अंदर अभी कर्ज बढ़ा है, कंपनी का अभी के टाइम उनचालीस सौ करोड़ का अभी के टाइम कर्ज है और कंपनी का मार्केट कैप दोस्तों मैं आप लोग को क्लियर कर दूं कि सत्ताईस सौ चौवन करोड़ का अभी के टाइम कर्ज निकल के आ रहा है। अब कंपनी के ऊपर दोस्तों कर्ज से कम तो मार्केट कैप है और कंपनी के अंदर प्रमोटर्स की जो होल्डिंग थी वो भी न के बराबर रहने वाली है, जो तीन प्रतिशत तीन पॉइंट अट्ठाईस प्रतिशत रहने वाली है। उसी के साथ साथ कंपनी की जो हंड्रेड परसेंट जो शेयर है वो भी गिरवी रखे हुए हैं, यानी कि टोटली जो डेटा है कंपनी का वो फैल देखने को मिल रहा है और कंपनी आगे चलकर दोस्तों बर्बादी के सिवा कुछ और निवेशकों को देने वाली है नहीं, क्योंकि लास्ट टाइम जो डेटा देखने को मिला था डीआई की इन्वेस्टमेंट इस स्टॉक से घट चुकी है और अभी के टाइम डीआई की जो इन्वेस्टमेंट दोस्तों बयालीस प्रतिशत से घटकर ऑलरेडी सैंतीस प्रतिशत तक वापस आ चुकी है। तो ये चीज़ आप लोग के लिए दोस्तों क्लियर कॉन्सेप्ट के साथ समझ ले कि फिलहाल इस स्टॉक में अपना पैसा दोस्तों निकाल करना काफ़ी बेटर बन सकता है। आगे के फ्यूचर डेटाबेस को देखते हुए कंपनी के दोस्तों जो भविष्य का जो कार्य है, कंपनी आगे चलकर डिलिस्ट होने की तरफ बढ़ती हुई तेज़ी से नजर आ सकती है। कंपनी आगे चलकर डिलिस्ट होती हुई भी नजर आ सकती है आने वाले साल छः महीने के अंदर। फिलहाल यही चीज़ मेरे तो आप लोगों को सजेशन रहने वाला है। उम्मीद करूंगा जानकारी आप लोगों को पसंद आई होगी। पसंद आई वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर देना और जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर से कर देना। और आपकी नज़र में कोई पेनी स्टॉक हो तो उसकी जानकारी कमेंट में पिन कर देना, एनालिसिस करके आपको जल्दी बता दिया जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय Shri Krishna. Thanks for watching this my video. जय हिंद, जय भारत।